भगवान राम जब सत्य के लिए लड़े उनके पास सत्ता नहीं थी भगवान राम जब सत्य के लिए लड़े उनके पास संसाधन नहीं थे रत रावन के पास था, संसाधन रावन के पास थे, सेना रावन के पास थी, सोना रावन के पास थी कि वो तो सोने की लंका में रहता था, प्रधान मंत्री श नरेंद्र मोधी जी को यार दिलाना चाहती हूँ, कि इस जीवन राम भगवान के जीवन गाथा का क्या संदेश था, सत्ता सदेव नहीं रहती, सत्ता, सत्ता आती है, जाती है, अहंकार चूर-चूर होता है एक दिन, मुझे इंडिया गटबंदन की और से इंडिया गटबंदन की पांच सूत्री मांगे पढ़ने के लिए कहा है इस से पहले कि मैं ये शुरू करूँ मैं एक छोटी सी बात आपके सामने रखना चाहती हूं देखिए ये दिल्ली वाले जानते हैं कि ये दिल्ली का सुप्रसिद राम लीला मैदान है यहां बच्पन से मैं आ रही हूं हर साल दसहरे के दिन यहां इसी मैदान में रावन के पुतले का दहन होता है मैं छोटी थी तो अपनी दादी जी इंद्रा जी के साथ आती थी उनके पैरों के पास समीन पर बैठ के देखती थी उन्होंने हमारे देश की ये प्राचीन हजारों वर्ष प्राचीन गाथा जो रामायन है भगवान राम जी की जीवन गाथा मुझे सुनाई आज जो सत्ता में हैं वैं अपने आपको राम भक्त कहलाते हैं इसलिए यहां बैठे हुए मेरे मन में ये बात आई कि उनको इस संदर्ब में कुछ कहना चाहिए मुझे लगता है कि वैं कर्मकांड में उलज गए हैं मुझे लगता है कि वैं दिखावे में लिप्त हो चुके हैं इसलिए मैं आज यहां खड़े होकर उन्हें याद दिलाना चाहती हूँ कि वो हजारों वर्ष पुरानी गाथा क्या थी और उसका संदेश क्या था भगवान राम जब सत्य के लिए लड़े उनके पास सत्ता नहीं थी भगवान राम जब सत्य के लिए लड़े उनके पास संसाधन नहीं थे उनके पास तो रत भी नहीं था रत रावन के पास था संसाधन रावन के पास थे सेना रावन के पास थी सोना रावन के पास थी वो तो सोने की लंका में रहता था भागवान राम के पास सत्य था आशा थी आस्था थी प्रेम था परोपकार था विने था धीरज था, साहस था और भगरावान राम के पास सत्य था मैं सत्ता में बैठे हुए सरकार के जितने भी सदस्य है अपने प्रधान मंत्री इस नरेंद्र मोदी जी को याद दिलाना चाहती हूँ कि इस जीवन राम भगवान के जीवन गाथा का क्या संदेश था सत्ता सदेव नहीं रहती सदेव नहीं रहती सत्ता सत्ता आती है, जाती है अहंकार चूर चूर होता है एक दिन यही संदेश था भगवान राम का उनके जीवन का और आज यहां राम लीला मैदान पर खड़े हुए इंडिया बगठ बंदन की पाच मांगों को पढ़ते पढ़ने से पहले मुझे ये उचित लगा कि मैं ये संदेश एक बार फिर दोरा हूँ इंडिया गठ बंदन की पाच सूत्री मांगे भारत के चुनाव आयोग को लोग सुभा चुनाओं में समान अफसर सुनिश्चित करना चाहिए दूसरी मांग चुनाव आयोग को चुनाव में हेरा फेरी करने के उद्देश से विपक्षी राजनीतिक दलों के खिलाफ इंकम टाक्स एडी और सी बी आइद्वारा की जाने वाली बलपूरवक कारवाई को रोकना चाहिए तीसरी मांग श्रीहेमन सोरेन एवं श्री जी एवं श्री अर्विंद केजरिवाल जी की ततकाल रिहाई की जाए चौथी मांग चुनाव के दौरान विपक्ष के राजनीतिक दलों का आर्थिक रूप से गला घोटने की जबरन कारवाई तुरंत बंद होनी चाहिए पाच्वी मांग चुनावी बांग का उप्योग करके बीजेपी द्वारा बदले की भावना जबरन वसूली और धन शोधन के आरोपों की जाज के लिए सुप्रीम कौर्ट की निगरानी में एक S.I.T. गठित हो जानी चाहिए बीजेपी शासन द्वारा पैदा की गई अलोकतांत्रिक बाधाओं के बावजूत इंडिया गठमंधन लड़ने जीतने और हमारे लोकतांत्र को बचाने के लिए द्रेड़ और आश्वस्त है झाल